प्रधान मंद्री नरिन मोदी क्या कुछ कह रहे हैं अमदावाद में ज़र सुनते हैं हमारे एक और साथी है जो डेरी सेक्टर के सबसे बड़े श्टेक होल्डर है मैं उन्हें भी प्रणाम करता हूं यह श्टेक होल्डर यह साजिदार है हमारा पशुधन मैं आज इस यात्रा को सफल बनाने में पशुधन के कॉंट्रिबुशन को भी सम्मानित करता हूं उनके पती आदर व्यक्त करता हूं इनके बिना डेरी सेक्टर की कलपना भी नहीं हो सकती इसलिए मेरा देश के पशुधन को भी प्रणाम भायों और भेनों भारत की आजादी के बाद देश में बहुत से ब्रेंड बने लेकिन अमूल जैसा कोई नहीं आज अमूल भारत के प्रशुपालकों के सामर्त की पहचान बन चुका है अमूल याने विश्वास अमूल याने विकास अमूल याने जन भागीदारी अमूल याने किसानों का ससक्तिकराण अमूल याने समय के साथ आधुनिक्ता का समावेश अमूल याने आत्म निर्भर भारत की प्रेणा अमूल याने बड़े सपने बड़े सपसंकल्प और उससे भी बड़ी सिद्धिया आज दुनिया के पचास से ज़्यादा देशों में अमूल के प्रोड़क को निर्यात किया जाता है अठारा हजार से ज़्यादा दुग्त सहकारी मंडली 36 लाग किसानों का नेटवर्क हर दिन साड़े तीन करोर लीटर से ज़्यादा दुग्त का संग्रहान हर रोज पच्छू पालकों को 200 करोड रुपे से अधिकान ऑनलाइन पेमेंट यह आसान नहीं है छोटे छोटे पच्छू पालकों की यह संस्ता आज जिस बड़े पहमाने पर काम कर रही है वही तो संग्रठन की शक्ति है सहकार की शक्ति है भाई और बहनों दुर्गामी सोच के साथ लिए गए फैसले कई बार आने वाली पीडियों का भागे कैसे बदल देते हैं अमूल इसका भी ये कुदाण है आज अमूल के ये नीव सर्दा वलब भाई पट्रेल के मारदर्शन में खेडा मिल्क उनियन के रूपर रखी गई थी समय के साथ डेरी सहकारिता गुजरात में और व्यापक होती गई और फिर गुजरात मिल्क मार्केटिंग फैडरेशन बनी है आज भी ये सरकार और सहकार के ताल मेल का बैतरिन मोडल है ऐसे ही प्रयासों की वज़े से हम आज दुनिया के सबसे बड़े दूदुत्पादक देश है भारत के डेरी सेक्टर में आठ करोड लोग सीधे जुड़े हुई है अगर मैं पिछले दस साल की बात करूँ तो भारत में दूदुत्पादन में करीब करीब साथ प्रतीशत वृत्ति हुई है पिछले दस वर्सों में प्रति व्यक्ति दूद उपलब्दता भी करीब करीब 40 प्रतिशत बढ़ी है दुनिया में डेरी सेक्टर सिरफ दो प्रतिशत की दर से आगे बढ़ रहा है जबकी भारत में डेरी सेक्टर छे प्रतिशत की दर से आगे बढ़ रहा है साथियों बारत की डेरी सेक्टर की एक सबसे बड़ी विशेस्ता है जिसकी उतनी चर्चा नहीं होती है आज इस अइतिहासिक अवसर पर मैं इस विशेपर विविस्तार से चर्चा करना चाहता हूं भारत में दसलाग करोड रुपिय के टर्नोवर वाले डेरी सेक्टर की मुख्य करता धरता देश की नारी शक्ति है हमारी माताएं हैं हमारी बहने हैं हमारी बेटियां हैं आज देश में धान गेहूं और गन्ने को भी मिला दे तो भी इन फसलों का टर्नोवर दसलाग करोड रुपिय नहीं होता जबकि दसलाग करोड टर्नोवर वाले डेरी सेक्टर में सत्तर पतिशत काम करने वाली हमारी माताएं बहने बेटियां भारत के देरी सेक्टर के असली रीज असली बेकबॉर्ण यही महिला शक्ति है आज अमूल सफलता की जिस उंचाई पर है वो सिर्फ और सिरफ महिला शक्ति की बजह से हैं आज जब भारत विमेन लेट डेवलप्मेंट के मंतर के साथ आगे बढ़ रहा है तो भारत के डेरी सेक्टर की यह सफलता उसके लिए एक बहुत बड़ी प्रेरणा है मैं मानता हूँ कि भारत को विक्सित बनाने के लिए भारत की प्रत्तेक महिला की आर्थिक शक्ति बढ़नी उतनी ही आवशक्ता है इसलिए हमारी सरकार आज महिलाओं की आर्थिक शक्ति बढ़ाने के लिए भी चौध तरफा काम कर रही है मुद्रा यूजना के तहट सरकार ने जो तीस लाग करोड उपे से जादा की मदद दी है उसकी करीब सत्तर प्रतिशत लाबारती बहने बेटियां ही है सरकार के प्रयाँ से पिछले दस साल में महिला सेल्प हेल्प ग्रुप से जुड़ी महिलाओं की संख्या दस करोड को पार कर गई है पिछले दस साल में बाजबा सरकार ने ने छे लाग करोड उपे से अधिक की आर्थिक मदद दी सरकार ने पी एम आवास योजना के तहट देश में जो चार करोर से जाजा गर दिये हैं उनमें से जाजा तर गर भी महिलाओं के नाम है ऐसी अनेक योजनाओं के वज़े से आज समाज में महिलाओं की आर्थिक भागिदारी बड़ी है आपने नमो ड्रोन दीजी अभियान के बारे में जरूर सुना होगा इस अभियान के तहट अभी शरुवात में गाउं के स्वयम सायता समूओं को 15,000 आधुनिक ड्रोन दिये जा रहे हैं यहां तुनिक ड्रोन उड़ाने के लिए नमो ड्रोन दीजीों को ट्रेनिंग भी दी जा रहे हैं वो दिन दूर नहीं जब गाउं गाउं में नमो ड्रोन दीजीयां कीट नासक छिड़कने से लेकर खाद छिड़कने में भी सबसे आगे रहेगी सात्यों मुझे खुशी है कि हाँ गुजरात में भी हमारी डेरी सहकारी समित्यों में महिलाओं की संख्या लगातार बढ़ रही है मुझे आद है जब मैं गुजरात में था तो हमने डेरी सेक्टर से जुड़ी महिलाओं के लिए एक और बोड़ा काम किया था हमने सुनिशित किया कि डेरी का पैसा हमारी बेहनों बेटियों के बैंक कातों में सीधा जमा हो मैं आज इस भावना को विस्तार देने के लिए भी अमुल की प्रसंसा करूंगा हर गाओं में माइक्रो एटियम लगने से पसुपानों को पैसा निकाली